हेलो दोस्तों तो आज मैं UPTET paryavaran का ये पहला वीडियो अपलोड कर रहा हूँ अपने चैनल पे। दोस्तों नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है एक बार आपका फिर से आपके अपने YouTube channel study with LK पे। दोस्तों मैं UPTET paryavaran adhyayan यानी 2021 की जो आपकी परीक्षा होने वाली है उससे रिलेटेड मैं वीडियो अपलोड करने जा रहा हूँ, यानी कि UPTET paryavaran की सीरीज यहाँ पे चलेगी और आपको UPTET paryavaran का पूरा सिलेबस यहाँ पे कंप्लीट करवाया जाएगा और हर चैप्टर से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको बताए जाएंगे। यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ सिलेबस की। तो सिलेबस भैया क्या है? सिलेबस ये है कि विषय जो आपका सब्जेक्ट होता है उससे कितने पूछे जाते हैं, पंद्रह क्वेश्चन, और शिक्षा शास्त्र संबंधी प्रश्न पूछे जाते हैं भैया। तो ये सब प्रश्न पूछे जाते हैं और ये पंद्रह नंबर के ही होते हैं, पंद्रह नंबर आपका विषय होता है। अब यहाँ पे बात करें सारे चैप्टर होते हैं, वैसे तो UPTET में क्या होता है भैया, शिक्षा शास्त्र से कम ही प्रश्न आते हैं, आपके विषय से ज़्यादा आ जाते हैं। आपका साइंस, इतिहास, भूगोल, लगभग आपका वो संविधान भी इसमें शामिल कर लिया जाता है। तो ये सब चीज़ें हैं और मैं यहाँ पे शुरू कर रहा हूँ। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और आपको बहुत मज़ा आएगा पढ़ने में, बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। और यहाँ पर मैं आप लोगों को बिल्कुल free of cost PDF provide कराता हूँ, कोई भी चार्ज नहीं लगे। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए लोगों तक, तो ताकि जो लोग अफोर्ड नहीं कर पाते नोट्स वगैरह या कुछ जिनको दिक्कत है तो वो कम से कम वो पढ़ सकें। देखिए आजकल कितना लोग नोट्स बेच रहे हैं बना बना के, भैया व्हाट्सअप कीजिए आपको सारा प्रोसेस समझा समझा दिया जाएगा, ये कहते हैं। लेकिन यहाँ पे कोई प्रोसेस कुछ नहीं, आप सीधे हमारे लिंक पे आइए, वहाँ से जुड़िए। और अगर आप टेलीग्राम चैनल लिंक पे जुड़ेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि वहाँ पे आपको नोट्स पहले के जो हों ऑलरेडी मिल जाएंगे, लेकिन व्हाट्सअप ग्रुप पे नहीं मिल पाता है। तो चलिए शुरू करते हैं और जान लेते हैं कि हमारे वीडियो में क्या कुछ है। तो एक बार लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, मैं फिर से आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और कमेंट करके हमें आप बताइए कि वीडियो कैसा लग रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं, बात करते हैं हम परिवार से। तो परिवार क्या होता है भैया, परिवार क्या होता है, परिवार के बारे में जानेंगे। अब भैया परिवार में क्या होता है, परिवार में क्या पास पड़ो, पड़ोस वाले रहते हैं? नहीं, पड़ो परिवार वो होता है जहाँ पे आपके मम्मी पापा, दादा दादी, बच्चे ये सब रहते हैं, वो क्या होता है, परिवार कहलाता है। अब परिवार में भी परिवार भी कई टाइप के होते हैं। तो यहाँ पे दो मेन परिवार हैं, कौन से? एक तो एकल परिवार और दूसरा संयुक्त परिवार। अब हम बात कर रहे हैं परिवार मतलब जहाँ पे ब्लड रिलेशन वाले लोग रहते हैं वो क्या कहलाता है, परिवार। अब एकल परिवार की बात कर रहे हैं तो एकल परिवार ये भैया परिवार ऐसा होता है जिसमें सिर्फ पति पत्नी और उनके बच्चे होते हैं, यानी कि सिर्फ माता पिता और उनके बच्चे, यानी कि दादा दादी, बाबा बाबा, आंट, चाचा चाची, ये सब नहीं होते हैं। ऐसा परिवार क्या कहलाता है, एकल परिवार कहलाता है। अब हम बात कर रहे हैं नंबर सेकंड में भैया संयुक्त परिवार की। तो संयुक्त परिवार क्या होता है भैया, संयुक्त परिवार ये होता है कि इस प्रकार के परिवार दो से दो मतलब दो या दो से अधिक प्राथमिक परिवारों से मिलकर बनते हैं। अब भैया हम सिंपल भाषा में समझ लेते हैं कि संयुक्त परिवार क्या होता है, जिसमें दादा दादी, चाचा, चाची, मम्मी, पापा मतलब मम्मी, पापा, उनके बच्चे, चाचा के बच्चे, चाची के बच्चे, ये सब यानी कि ब्लड रिलेशन के बहुत सारे लोग रहते हो तो वो परिवार क्या कहलाएगा? संयुक्त परिवार या रक्त संबंधी परिवार। अब हम बात कर रहे हैं यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट तीस क्वेश्चन भी कराऊँगा तो आप वीडियो को स्किप मत कीजिए, वीडियो को जरूर देखिए, पूरा अंत तक देखिए और आपका परिवार यहाँ से कंप्लीट हो जाएगा, परिवार आपका कहीं नहीं जाएगा यहाँ से, मतलब परिवार से आपके कोई क्वेश्चन नहीं छूटेंगे। तो अब परिवार के कार्य की बात करते हैं तो परिवार के कार्य कुछ होते हैं, मतलब परिवार की कुछ जिम्मेदारियाँ होती हैं, उनसे रिलेटेड कुछ तथ्य हैं। जैसे बच्चों में प्राथमिक सामाजिकरण का विकास शुरुआती उम्र में परिवार और मित्रों की संगत में होता है। अब प्राथमिक जो समाजीकरण होता है, जो बच्चा सब कुछ सीखता है वो कहाँ से सीखता है? तो वो अपने परिवार से सीखता है, अपने मित्रों से सीखता है, अपनी संगति में, यानी कि वो जो प्राथमिक स्तर पर अपने परिवार और समाज से सीखता है वो भैया क्या होता है, शुरुआती प्राथमिक समाजीकरण विकास का जो शुरुआत होती है वो परिवार और मित्रों से होती है। परिवार में लिंग आधारित चुनौतियाँ होती हैं जिसकी वजह से बालक एवं बालिकाओं, स्त्री एवं पुरुष में भेदभाव किया जाता है। ये भी होता है। परिवार में क्या होता है, परिवार में बालक बालिकाओं और लिंग के अपेक्ष, लिंग के आधार पर बालक बालिकाओं स्त्री पुरुष में भेदभाव किया जाता है। तो ये कुछ बातें हैं इंपॉर्टेंट परिवार से रिलेटेड। परिवार समाज की छोटी इकाई है और समाज में विभिन्न प्रकार की सामाजिक बुराइयाँ हैं, जैसे बाल विवाह, दहेज प्रथा, अंधविश्वास, बाल श्रम आदि। परिवार समाज की क्या है? तो परिवार समाज की छोटी इकाई है। क्या है? छोटी इकाई। तो परिवार समाज की सबसे छोटी इकाई होती है। अब हम बात कर रहे हैं कम उम्र में ही लड़कियों की शादी, जिसका संबंध किससे होता है? परिवार में कभी-कभी क्या होता है कि कम उम्र में ही लड़कियों की शादी कर कर दी जाती है, जिसका संबंध शारदा शारदा एक्ट से। शारदा एक्ट कब आया? जब आपका देश आज़ाद नहीं हुआ था, यानी कि उनतीस सन उन्नीस सौ उनतीस में शारदा एक्ट आया। कब आया? सन उन्नीस सौ उनतीस में शारदा एक्ट आया। शारदा एक्ट का संबंध था कि जिसमें बालिकाओं की शादी की उम्र जो चौदह साल थी और बालकों की शादी की उम्र अट्ठारह साल निर्धारित की गई थी। और ये रूल सब पे लागू हुआ था, तो आज़ाद भारत के पहले वाले जितने भी लोग थे उन पे सब पे लागू हुआ था। बाल विवाह निरोधक अधिनियम 2006, ये जो बाल विवाह निरोधक अधिनियम 2006 में पारित किया गया, तब से बाल विवाह पर रोक है, यानी 2006 के बाद से बाल विवाह पर रोक है। और ये लागू कब हुआ? ये लागू हुई एक नवंबर 2007 को हुआ। ये जो बा, बाल विवाह निरोधक अधिनियम 2006 था, ये पारित तो 2006 में हो गया, लेकिन लागू हुआ एक नवंबर 2007 को। बच्चों को बाल श्रम से मुक्त दिलाने के राष्ट्रीय बाल श्रम उन्मूलन प्राधिकरण को स्थापित किया गया, जिसका छब्बीस छब्बीस सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को स्थापित किया गया। कब स्थापित किया गया? राष्ट्रीय बाल श्रम उन्मूलन प्राधिकरण जो है वो 26 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को स्थापित किया गया। अब कुछ 30 इंपॉर्टेंट है, 30 मतलब 25 से 30 क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, इनसे इन पे बात कर लेते हैं।
तो बिल्कुल बने रहिए वीडियो में, प्लीज़ एक बार लाइक ज़रूर कर दीजिए। एकल परिवार क्या होता है, एकल परिवार से क्या तात्पर्य? तो वर्ष 1950 के बाद का बना परिवार, परिवार जिसमें माता पिता एवं उनके बच्चे रहते हों, संपूर्ण परिवार जिसमें उनके बच्चे, माता पिता, दादा दादी या केवल पति पत्नी। तो इसमें आपका कौन सा होगा? एकल परिवार आपका दूसरा सही होगा, परिवार जिसमें माता पिता एवं उनके बच्चे होते हैं। भारत में लड़के व लड़कियों का विवाह योग्य न्यूनतम आयु क्या है? तो भारत में क्या है भैया? 21 वर्ष, 18 वर्ष। अब पहले लड़कियों की है, पहले लड़कों की है, फिर लड़कियों की उम्र है। तो पहला है इक्कीस वर्ष, अट्ठारह वर्ष, अट्ठारह वर्ष, इक्कीस वर्ष, अट्ठारह वर्ष, अट्ठारह वर्ष, अट्ठारह वर्ष, सोलह वर्ष। तो कौन सा ऑप्शन सही है? पहला ऑप्शन सही है यहाँ पे। अब हम क्वेश्चन नंबर यहाँ पे अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। प्राथमिक समाजीकरण है, तो प्राथमिक समाजीकरण कहाँ से भैया, बच्चा कहाँ से सीखता है? शुरुआती उम्र में परिवार और मित्रों से सीखना, किशोर अवस्था में समाज से सीखना, प्राथमिक स्तर पर समाज से सीखना, शिक्षक का अनुसरण करना। तो अभी हमने पहले क्या बताया था कि प्राथमिक समाजीकरण शुरुआती उम्र में परिवार और मित्रों से ही बच्चा सीखता है। तो पहला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। लड़के लड़कियों की अपेक्षा अधिक बुद्धिमान होते हैं, या कथन सही है, सही हो सकता है, बुद्धि के विभिन्न पक्षों के लिए सही है, लैंगिक पूर्वाग्रह को प्रदर्शित करता है। तो क्या है इसका चौथा है, लैंगिक पूर्वाग्रह को प्रदर्शित करता है, यानी ये कथन सही नहीं हो सकता है। क्या आप लड़के लड़कियों में भिन्नता करेंगे? नहीं करेंगे। अब हम बात कर रहे हैं शारदा एक्ट। शारदा एक्ट किससे संबंधित था? तो शारदा एक्ट अभी मैंने बताया बाल विवाह से संबंधित था। किससे था? बाल विवाह से। अब हम अगले क्वेश्चन की बात करेंगे, बच्चों को समाजीकरण का पहला पाठ कहाँ से प्राप्त होता है? तो बच्चों का समाजीकरण से पहला पाठ भैया कहाँ से प्राप्त होता है? परिवार से, ना कि विद्यालय से, सांस्कृतिक केंद्र से, ना कि धार्मिक केंद्र से। कहाँ से होता है? परिवार से। अब हम बात करें सामाजिक बुराइयों का उदाहरण है, तो सामाजिक बुराइयों का उदाहरण कौन कौन से हैं? बाल विवाह, दहेज, बाल श्रम या या सभी। तो कौन से? तीनों। कौन है? तीनों। आपको सभी पे ऑप्शन लगाना, टिक करना है। अब हम बात कर रहे हैं कौन सी विशेषता परिवार की नहीं है। तो कौन सी विशेषता परिवार की नहीं है? कम से कम भिन्न भिन्न लिंग वाले वयस्क के साथ रहते हो। प्रत्येक सदस्य की आय भिन्न भिन्न जमा की जाती है। वह सब आवास, भोजन, सामान, सामाजिक क्रियाओं का उपयोग करते हैं। सुरक्षा व बच्चों का साझा उत्तरदायित्व है। तो इसमें कौन सा है कि भैया परिवार का नहीं है, तो प्रत्येक सदस्य की आय भिन्न भिन्न नहीं जमा की जाती है। एक परिवार में एक मुखिया होता है और उसी के पास परिवार के आय का विवरण रहता है। अब हम बात करेंगे निम्न में कौन सा कथन सही है। निम्न में कौन सा कथन सही है? एकल परिवार में दहेज प्रथा सामान्य बात है। एकल परिवार में बाल श्रम सामान्य बात है। दहेज प्रथा और बाल श्रम सामाजिक बुराइयाँ हैं। दहेज प्रथा बाल श्रम शहरों में सामान्य बात है। अरे भैया, दहेज प्रथा और बाल श्रम सामाजिक बुराइयाँ हैं। तो ये कथन आपका सही है। दोस्तों वीडियो कैसा लग रहा है प्लीज़ हमें वीडियो को बताएँ कि वीडियो कैसा लग रहा है।
और दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट जरूर कीजिए। अगला वीडियो मेरा जल्दी आएगा, यानी कि एक एक दो दो दिन के गैप पे मैं वीडियो अपलोड करता रहूँगा, तो आप उनको देखिए। ये यूपी टेट की सीरीज चल रही है यहाँ पे। तो दोस्तों प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइए वीडियो कैसा लग रहा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।